आज किस वीडियो में हम कुछ important points and questions के बारे में बात करने वाले हैं जैसे कि back office information के बारे में, omedia post के बारे में, capture code, extension email, visual और इसके अलावा कुछ और भी important points के बारे में तो सबसे पहले हम back office information को समझ लेते हैं back office information की अगर हम बात करें तो yesterday गुर्षमिंदर धिलेंसन ने, o founder back office के update section में एक post किया था उम्मीद है कि आप सभी ने check किया होगा अगर आपने अभी तक check नहीं किया है तो founder back office को login करके update section में जाके उस post को आप लोग जरूँचे कीजिए next अगर हम omedia post की बात करें तो omedia के official facebook page पर एक वीडियो आया है जिसमें partnerships की रिगार्डिंग, conferences की रिगार्डिंग, activities की रिगार्डिंग and concerts की रिगार्डिंग एक वीडियो है तो उस वीडियो को आप लोग जरूर देखेगा इसके अलावा अगर हम capture code की रिगार्डिंग बात करें तो सबसे पहले आपको वहाँ पर जो capture code का option दिया गया है तो capture code सबसे पहले आपको fill करके submit करना है उसके बाद आप confirm order पर क्लिक करके आगे बढ़ पाएंगे और आसानी से open को purchase कर पाएंगे इसके अलावा अगर हम extension email की बात करें तो extension email आप सभी जानते हैं कि 21 नॉम्बर के आस पास लगभग सभी को जिन्होंने 24 नॉम्बर से पहले open को purchase कर लिया था तो उन सभी को extension की regarding email receive हुआ है उनके alternate email address पे तो कुछ लोगों का मेरे पास message आया कि सुरत जी ये mail real है या fake है मैं आपको बतना चाहूंगा friends कि आप उसको अच्छे से चेक कीजिए कोई भी mail अगर आपको receive होता है तो उसको आप चेक कीजिए कि वो कहां से आपको receive हुआ है जो extension की regarding email आपको receive हुआ है आपके alternate email address पर आप उसका email address चेक कीजिए कहां से आपको रिसीव हुआ अगर आप चेक करेंगे तो वहां पे लिखा वा इमेल एड्रस दिया हुआ है support at the right on passive.com जो on passive का official email address है तो वहां से आपको email रिसीव हुआ है इसके लवा अगर आप अपना email चेक करेंगे email आने की subscription हो गया wallet transaction हो गया my orders हो गया इन सभी में extension की regarding आपको information दी गई है तो extension की regarding आपके alternate email address पर जो message रिसीव हुआ है वो real है वो on passive की तरफ से ही आपको receive हुआ है इसके अलावा अगर है विड्रॉल की बात करें तो कुछ लोगों का मेरे पास question आ रहा है कि सुरद जी अगर मेरे ecosystem wallet में कुछ affiliate commission जनेट हुआ है और उसे अगर मैं withdraw नहीं करता हूँ तो क्या वो affiliate commission on passive के पास वापस चला जाएगा क्या on passive ये सोचेगी कि इस person को withdraw करने में interest नहीं है इसलिए मैं इसे वो आपस ले लेता हूँ friends मैं आपको बतना चाहूँगा कि आपको confused होने की जरूरत नहीं है right आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है आपका affiliate commission आपके ecosystem wallet में ही रहने वाला है आपको ऐसा सोचने की भी जरूरत नहीं है क्योंकि आपका affiliate commission तब generate हुआ है जब आपके organization में sales generate हुआ है आपका sales generate हुआ तब on passive में आपको affiliate commission दिया है तो affiliate commission video करने के लिए दिया है ना क्यूंसे वो आपस लेने के लिए तो आपका affiliate commission जो भी है वो आपके ecosystem wallet में ही रहने वाला है उसे आप त्रिनत्री वीडियो के लिए request कर सकते हैं या फिर एक मेने बाद दो मेने बाद एक साल बाद आप कभी भी request करें कोई दिक्कत नहीं है आपका जो भी affiliate commission generate होगा receive होगा वो आपके ecosystem wallet में ही रहने वाला है नेक्स्ट अगर हम bank accounts की बात करें तो कुछ लोगों का मेरे पास question आए कि सुरज जी bank account के थुरू वीडियोल की request करने के लिए क्या हम जंधन account को यूज कर सकते हैं तो इसकी रिगार्डिंग मेरा suggestion यह है इसकी bank account के थुरू वीडियोल की request करने के लिए जंधन account हो गया या फिर कोई ग्रामीड बैंक हो गया जैसे कि सर्व यूपी ग्रामीड बैंक पर्थमा यूपी ग्रामीड बैंक राइट तो ऐसे जो बैंक है इनको आप use मत कीजिए आप अच्छे banks को यूज कीजिए जैसे कि HDFC हो गया, ICICI हो गया, Access Bank हो गया या फिर SBI हो गया आपका Union Bank, Canada Bank या और भी जो बैंक है अच्छे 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 उनको आप यूज कीजिए bank account के थुरू वीडियोल की request करने के लिए किसी ग्रामीड बैंक या जंधन account को आप यूज मत कीजिए इसके लावा वीडिय वीडियोल का option आपको तब देखेगा जब आपके ecosystem wallet में affiliate commission receive होगा, मतलब जब आपके revenue wallet में आपका affiliate commission दिखाए देगा तब ही आपको withdraw option दिखाए देगा, इसके पहले अगर आपके ecosystem wallet में कोई भी affiliate commission receive नहीं हुआ है, तो withdraw option आपके my wallet में दिखाए नहीं देगा, और आप सभ जानते हैं कि आपको affiliate commission तभी रिसीव होगा जब आपके organization में कोई sales net होगा, उमीद है कि ये point आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, कुछ लोगों का ये भी question आ रहा है कि सुरज जी, क्या traffic distribution start हो चुका है, मैं आपको बताना चाहूँगा friends कि अभी तक start नहीं हुआ है और answer ने update भी दिया था कि traffic distribution start करने का date भी answer announce करेंगे तो इसके लिए हम सभी को wait करना है, जब भी start होगा, जब भी process start होगा तो इसके बार में हम सभी को information मिल जाएगी, answer date गरा जो भी है, वो सब कुछ बता देंगे तो just हम सभी को wait करना है, तो ये थे कुछ important points जिसकी regarding मुझे आपसे बात करने थी उमीद है कि ये सभी point आपको अच्छे से समझ में आगे होंगे, ये वीडियो भी आपको informative ज़रूर लगी होगी वीडियो informative लगी हो, तो वीडियो को like, share and channel को subscribe ज़रूर कर लिजएगा